1 जुलाई 2024 को संसद में leader of opposition Rahul Gandhi और देश के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह के बीच एक बहस होती है। ये बहस अग्निवीर योजना को लेकर होती है। इस बहस के दौरान राहुल गांधी ने राजनाथ सिंह पर झूठ बोलने का आरोप लगाते हैं। साथ ही ये भी कहते हैं कि सरकार के लिए अग्निवीर योजना यूज एंड थ्रो मजदूर है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya First और आज के इस एक्सप्लेनर में हम जानेंगे कि अग्निवीर योजना आखिर है क्या, इस योजना के क्या फायदे और क्या नुकसान है, साथ ही इस योजना को लेकर देश में विरोध क्यों होते आ रहे हैं। 1 जुलाई को संसद में पहले सत्र की 8वीं बैठक होती है। इस बैठक में राहुल गांधी को राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव करने को कहा जाता है, जिसके बाद वो अपने भाषण में धन्यवाद प्रस्ताव तो पेश करते ही हैं, लेकिन वो अग्निवीर अजय सिंह का जिक्र करते हुए ये कहते हैं कि अग्निवीर शहीद होता है, लेकिन सरकार उसे शहीद नहीं अग्निवीर कहती है।
छोटे से घर में अग्निवीर शहीद हुआ, लैंडमाइन ब्लास्ट में शहीद हुआ। मैं उसे शहीद कह रहा हूं, मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहती। narendra modi उसे शहीद नहीं कहते हैं, narendra modi उसे अग्निवीर कहते हैं। उस घर को पेंशन नहीं मिलेगी, उस घर को कॉम्पनसेशन नहीं मिलेगी, शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा।
जानकारी के लिए बता दें कि अजय सिंह एक अग्निवीर थे जिनकी जनवरी 2024 में जम्मू कश्मीर के राजौरी इलाके में एक लैंड माइन विस्फोट में मृत्यु हो जाती है, जिसे लेकर राहुल गांधी और राजनाथ सिंह के बीच बहस होती है, जिस पर राजनाथ सिंह ये कहते हैं कि अग्निवीर को सरकार के द्वारा 1 करोड़ की सहायता राशि दी जाती है।
गलत बयानी करके सदन को गुमराह करने की कोशिश न करें।
नहीं सर, गलत नहीं है सर, गलत नहीं है सर,
मैं यह स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि युद्ध के दौरान अथवा सीमाओं की सुरक्षा के दौरान यदि हमारा कोई अग्निवीर का जवान शहीद होता है तो उसके 1 करोड़ रुपए की धनराशि सहायता के रूप में उसके परिवार को मुहैया कराई जाती है।
गलत नहीं है सर।
इस प्रकार की गलत बयानी से सदन को गुमराह करने की कोशिश नहीं की जानी चाहिए संसद महोदय।
16 जून 2022 को केंद्र सरकार एक नई योजना लेकर आती है। ये योजना आर्मी के रिक्रूटमेंट यानी कि भर्ती के लिए लाई जाती है। इस योजना के तहत भर्ती होने वाले आर्मी को अग्निवीर का नाम दिया जाता है। इस योजना में कई नियम शामिल किए जाते हैं, जैसे इस योजना के अनुसार हर साल 46,000 अग्निवीर की indian army में भर्ती की जाएगी और जो भी इस योजना के तहत सेलेक्ट होते हैं उन्हें अग्निवीर नाम दिया जाएगा। इस योजना में 17.5 साल से 23 साल के बीच के उम्मीदवार ही अप्लाई कर सकते हैं। आवेदन करने वाले युवा कम से कम 50% नंबरों के साथ 12वीं पास होने चाहिए। साथ ही ये बताया जाता है कि इस योजना के तहत सर्विस कमीशन के लिए नहीं बल्कि नॉन सर्विस कमीशन के लिए भर्ती की जाएगी, जैसे नाइक और सिपाही के लिए। इस योजना के तहत सिलेक्टेड अग्निवीरों को 6 महीने की ट्रेनिंग दी जाएगी और उन्हें 3.5 साल तक आर्मी में सर्विस देनी होगी। सर्विस के बाद उन्हें रिटायरमेंट दे दी जाएगी और रिटायरमेंट के बाद उन्हें 10 से 12 लाख रुपए दिए जाएंगे। इस योजना के तहत अग्निवीर को 30,000 रुपए पर मंथ सैलरी के तौर पर दी जाएगी और चौथे ईयर आते आते उनकी सैलरी बढ़ाकर 40,000 पर मंथ कर दी जाएगी। साथ ही उनकी सैलरी का 30% कट करके उन्हें उनके रिटायरमेंट के दौरान मिलने वाली रकम में ऐड करके दिया जाएगा। देश में जैसे ही इस नई योजना की घोषणा की जाती है, देश के अलग अलग राज्यों में इस योजना को लेकर प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं। अब सवाल ये है कि आखिर इस योजना में ऐसा क्या था जिसे लेकर देश में प्रोटेस्ट शुरू हो गए। एक अच्छा और ट्रेंड सोल्जर बनने के लिए कम से कम 5 साल की ट्रेनिंग चाहिए होती है, लेकिन इस योजना के तहत युवाओं को सिर्फ और सिर्फ 6 महीने की ही ट्रेनिंग दी जाएगी। ऐसे में ये सवाल है कि एक हाफ ट्रेंड सोल्जर कैसे किसी ऑपरेशन में पार्ट ले पाएगा और कैसे किसी भी सिचुएशन को हैंडल कर पाएगा। इसके अलावा एक और क्रिटिसिज्म निकल कर आ रहा है कि इस योजना में शहीद होने वाले अग्निवीरों को शहीद की उपाधि नहीं दी जाएगी, यानी कि अगर कोई भी अग्निवीर शहीद होता है तो उसे अग्निवीर ही कहा जाएगा और शहीद होने के बाद जो भी फैसिलिटीज एक शहीद के परिवार वालों को दी जाती है वो नहीं दी जाएगी। हालांकि सरकार ये दावा करती है कि वो उसके परिवार को 1 करोड़ की धनराशि देगा। साथ ही इसमें 4 साल की सर्विस के बाद अग्निवीर को रिटायरमेंट दे दी जाएगी, लेकिन किसी भी प्रकार की पेंशन सरकार द्वारा नहीं दी जाएगी। इस योजना को लेकर पॉजिटिव से ज़्यादा नेगेटिव बातें ज़्यादा सामने निकल कर आ रही हैं, जैसे कि 4 साल की सर्विस देने के बाद सिर्फ 25% अग्निवीरों को ही परमानेंट किया जाएगा, लेकिन बाकी 75% अग्निवीरों का क्या होगा। इसके अलावा अग्निवीरों को कोई भी पेंशन या सरकारी सुविधा नहीं दी जाएगी। ऐसे में उनके सर्विस करने का क्या फायदा। साथ ही युवाओं का ये भी कहना है कि जब वे 12th पास करके अग्निवीर बनेंगे और 4 साल बाद रिटायर होंगे तो उनके पास सिर्फ आर्मी की ट्रेनिंग और 12th की डिग्री होगी। इससे वे आगे कोई भी दूसरा प्रोफेशन चूज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसके लिए उन्हें 4 साल का डिग्री कोर्स भी करना पड़ेगा। ऐसे में अग्निवीर उनके लिए वेस्ट ऑफ टाइम है। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि रिटायर्ड अग्निवीर भ्रमित होकर देश विरोधी ऑपरेशंस में भी भाग ले सकते हैं, जो कि देश के लिए खतरा हो सकता है।
जरूर लेगी अगर सब कोई।
जरूर लेगी, कहाँ नहीं लेगी? नहीं लेगी तो हम लोग खुद आतंकवादी बनेंगे।
नहीं, वापस नहीं लेंगे तब तक छोड़ेंगे नहीं। अगर सरकार वापस नहीं लेगी तो हम लोग मजबूरी में आतंकवादी बन जाएंगे।
बनेंगे, बनेंगे, बनेंगे।
बनिए जाएंगे लोग।
अगर
क्या करेंगे?
अब इन सवालों पर सरकार की क्या राय है ये भी जान लेते हैं। सरकार का ये कहना है कि सरकार उन्हें आगे की जॉब के लिए प्रीफरेंस देगी, लेकिन सरकार इसकी भी कोई गारंटी नहीं देती है। इसके अलावा सरकार का ये भी कहना है कि वो रिटायरमेंट के बाद अग्निवीरों को 10 से 12 लाख रुपए देगी, जिससे वो अपने आगे की पढ़ाई या कोई स्टार्टअप शुरू कर पाएंगे। साथ ही सरकार का ये कहना है कि वो शहीद अग्निवीरों को शहीद का दर्जा नहीं देगी, लेकिन उनके परिवार वालों को 1 करोड़ की सहायता राशि दी जाएगी। सरकार का ये दावा है कि वो अग्निवीरों को पेंशन ना देकर पैसे बचाएगी और आर्मी के लिए नए और एडवांस वेपन्स खरीदेगी। लेकिन ये सवाल है कि अगर सरकार को पैसे ही बचाने हैं तो वो पॉलिटिशियन, एमएलए और एमपीज के पेंशन में भी कटौती करके ये कर सकती है। कोई भी पर्सन एक टाइम के लिए भी एमएलए या एमपी बनता है तो उसे लाइफ टाइम पेंशन दी जाती है, लेकिन ये रूल अग्निवीरों के लिए क्यों नहीं है? ये स्कीम क्या है, इसके क्या फायदे और क्या नुकसान है और ये क्यों हॉट टॉपिक बना हुआ है, ये सब आप समझ चुके होंगे। लेकिन इस योजना पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसे ही एक्सप्लेनर्स के लिए देखते रहिए Vindhya First.